दीपावली की रात Saharanpur के बड़गांव इलाके में अवनी और करण नाम के दो बच्चों के जो है संदिग्ध हालत में शव मिले थे और परिजन और ग्रामीण लगातार यही आरोप लगा रहे थे कि शायद किसी ने तांत्रिक क्रिया के चलते इन दोनों बच्चों की जो है वो हत्या कर दी। परिवार वालों के साथ साथ ग्रामीणों ने रात भर वहां पर हंगामा किया और पुलिस पर भी कहीं ना कहीं लापरवाही बरतने के आरोप जो है उनकी तरफ से लगाए जा रहे थे। अगले दिन भी गांव वालों ने सड़क जाम कर दी, काफ़ी देर तक वहां पर घंटों तक वो सड़क पर बैठे रहे, जाम उनकी तरफ से लगाया गया। मंत्री जो थे कुंवर ब्रजेश सिंह वो भी वहां पर मौके पर पहुंचे। इसके अलावा जो पूर्व सांसद राघव लखनपाल शर्मा थे वो मौके पर थे, साथ ही साथ प्रशासनिक अधिकारी वहां पर मौके पर आए थे। परिजनों के दबाव के बाद पुलिस ने इस पूरे मामले को हत्या के मामले में जो है वो तब्दील कर दिया था। मुकदमा वहां पर हत्या का लिखवा दिया गया था, लेकिन पुलिस शुरू से ही इस पूरे मामले को हिट एंड रन की थ्योरी पर जो है वो काम कर रही थी, इस मामले की जांच कर रही थी, क्योंकि पहले दिन ही पुलिस को मौके से एक वाहन के जो बॉडी पार्ट्स हैं वो वहां पर मिले थे, टूटे हुए बॉडी पार्ट्स मिले थे और कुछ निशान भी वहां से किसी वाहन के पुलिस को जो है वो बरामद वहां से हुए थे। जिसके बाद पुलिस लगातार इलाके में जितने भी सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे उनको खंगाल रही थी। तो उन सीसीटीवी कैमरे में पुलिस ने एक गाड़ी को ट्रेस किया, उसका जब नंबर मिला तो वो गाड़ी जो है वो शिवम शर्मा नाम का एक युवक है जो हरिद्वार का निवासी बताया जा रहा है, वो उसकी गाड़ी थी। पुलिस ने अब शिवम शर्मा को गिरफ्तार कर लिया है, साथ ही साथ वो गाड़ी भी पुलिस ने जब्त कर ली है जिस गाड़ी से जो है वो हादसा हुआ था। पुलिस को पूछताछ में शिवम की तरफ से ये बताया गया कि दीपावली के दिन वो अपने परिवार वालों के साथ ननौता इलाके में पूजा के लिए गया था और जब वो पूजा से वापसी लौट रहा था तो किसी वाहन की वजह से उसकी गाड़ी पर लाइट पड़ी और वो दोनों बच्चों को देख नहीं पाया और उनसे उनकी टक्कर जो है वो वहां पर लग गई। उन दोनों बच्चों को घायल देखकर शिवम बता रहा था कि वो काफ़ी डर गया था और वो वहां से फरार हो गया। लेकिन पुलिस लगातार इस पूरे मामले को हिट एंड रन से ही जोड़कर देख रही थी। परिवार वाले लगातार यही कह रहे थे कि ये तांत्रिक क्रिया के चलते हत्या हुई है, लेकिन पुलिस को जो सबूत वहां पर मिले थे और प्रथम दृष्टया जो सीन था वहां का वो इसी तरह इशारा करता था कि शायद ये कोई हादसा हुआ है और अब पुलिस को इसमें कामयाबी भी मिली है। पुलिस ने शिवम को गिरफ्तार कर लिया है, साथ ही साथ वो वरना गाड़ी जिससे वो हादसा हुआ था उसको भी पुलिस ने जो है वो जब्त कर लिया है। काफ़ी हंगामा यहाँ पर मचा था। अवनी और करण जो है वो दीपावली के पूजा से पहले अपने ही देव पितरों के पास जो है वो दिया जलाने के लिए गए थे और कुछ देर बाद ही जब वो वापस नहीं लौटे तो परिवार वालों के साथ साथ ग्रामीण भी उनको ढूंढते ढूंढते गांव के बाहर आए तो प्लॉट में उनके जो दोनों के जो है वो शव वहां पर संदिग्ध हालत में मिले थे। परिवार वाले लगातार यही आरोप लगा रहे थे कि तांत्रिक क्रिया के चलते हत्या हुई है। पुलिस पर भी कई तरह के आरोप उनकी तरफ से लगाए जा रहे थे। उन बच्चों की जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई थी तो उसमें भी कहीं ना कहीं ये इशारा करती थी कि ये कोई हादसा ही था, क्योंकि उनके शरीर की कई सारी जो हड्डियां थी वो फ्रैक्चर थी। पुलिस लगातार हिट एंड रन की थ्योरी पर यहां पर काम करती हुई दिख रही थी और उसी के चलते पुलिस को यह कामयाबी मिली है और उत्तराखंड के हरिद्वार से शिवम को गिरफ्तार कर लिया है और शिवम ने पुलिस के सामने कबूल भी कर लिया है कि उसकी गाड़ी से ही हादसा हुआ था और जिसकी वजह से दोनों बच्चों की जान जो है वो चली गई थी। फिलहाल अब गैर इरादतन हत्या का मुकदमा जो है वो शिवम के ऊपर दर्ज हो गया है। पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। टीवी नाइन यूपी के लिए Saharanpur से विकास कपिल।